मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। Vinoba Bhave University Hazaribagh BEd semester one paper one childhood and growing up session 2021 से 2023 का ये क्वेश्चन पेपर है और इसमें हम एमसीक्यू का भी आंसर देखेंगे और पूरा क्वेश्चन पेपर भी। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले है हमारा ग्रुप ये, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है और इसमें देख सकते हैं दो नंबर के दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टोटल बीस मार्क्स का होता है। और पहला सवाल है हमारा social expectation for every stage of development is known as, तो इसका आंसर हो जाएगा मैचुरेशन। कुछ मेरे दोस्त डेवलपमेंटल रोड बोल रहे हैं, पर लेकिन इसका मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि मैचुरेशन आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है which of the following sequence of the growth of an individual, कौन सा सीक्वेंस है ग्रोथ ऑफ एन इंडिविजुअल का। तो सबसे पहले मैं आपको ऑप्शन दिखाना चाहूँगा। आप यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हैं, तीन ऑप्शन यहाँ पर है और एक ऑप्शन यहाँ पर है। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि ग्रोथ जो है ये चारों ऑप्शन एक साथ होता है, अलग अलग नहीं हो सकता। इंटेलेक्चुअल हो, मोटर हो, फिजिकल हो, स्पीच का डेवलपमेंट हो, साथ में होता है, सीक्वेंस फॉलो नहीं करता। इसीलिए ये क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग गलत है। फिर भी आप पूछेंगे कि मैंने एग्जामिनेशन हॉल में क्या मारा है, तो मैंने ये टीका मार के आ गया है। और नेक्स्ट है हमारा human development has which of the following domain. Human development का कौन सा फॉलोइंग डोमेन है। तो देखिए यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं, इमोशनल, इंटेलेक्चुअल, स्पिरिचुअल, सेल्फ और इसके अलावा यहाँ पर कॉग्निटिव है और सोशल है, इतने ही सारे ऑप्शन को और फिजिकल, इसी को सारा मिक्स के, के ऑप्शन को दिया गया है। तो यहाँ पर सारा आंसर करेक्ट है और यहाँ पर सारा आंसर करेक्ट है, लेकिन आप बेस्ट पॉसिबल आंसर कहेंगे तो यहाँ पर आपका नंबर हो जाएगा फोर, क्योंकि इसमें फिजिकल, सोशल, कॉग्निटिव और इमोशनल डेवलपमेंट का बात किया है। और जब भी हम डेवलपमेंट का बात करते हैं मेनली हम इन्हीं का बात करते हैं। Self development, spiritual development, personality development भी चीज़ होता है, पर जब हम बात करते हैं यहाँ पर तो यही फोर्थ नंबर करेक्ट हो जाएगा। At what stage does later childhood exist, तो इसका हो जाएगा छः से बारह में हम लेटर चाइल्डहुड को देखते हैं। Who said की चाइल्डहुड एक यूनिक पीरियड ऑफ लाइफ है, तो ये हमारा कोले एंड ब्रूस ने कहा था कि चाइल्डहुड जो है सो एक यूनिक पीरियड ऑफ लाइफ है। उसके बाद इस क्वेश्चन को थोड़ा सा देखिए, इसमें कहता है erection Erik Erikson propose the each stage of development involve a crisis. और ये जो सेंटेंस इतना लिखा हुआ है ये यूजलेस सेंटेंस है, इसका कोई ज़रूरत नहीं, इसको नहीं भी डालते तो भी क्वेश्चन अच्छा ही था। बस आपको इतना पढ़ना था कि ह्यूमन डेवलपमेंट is, तो ह्यूमन डेवलपमेंट बहुत है, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव दोनों होता है ह्यूमन डेवलपमेंट। ये बस उन्होंने क्यों दिया है ये फालतू का सेंटेंस मुझे समझ में नहीं आया, मे बी डिस्ट्रैक्शन के लिए दिए होंगे। उसके बाद है assimilation and accommodation is included in, तो इसका आंसर हो जाएगा एडेप्टेशन। ये एडेप्टेशन का पार्ट है, एडेप्टेशन में ही होता है एसिमिलेशन और एकोमेंडेशन। और यदि आपको जानना है कि ये किस टॉपिक से है तो पियाजे का कॉग्निटिव डेवलपमेंट का थ्योरी से दिया गया है। New born baby will be a girl if it has, तो कौन सा क्रोमोजोम होगा कि एक बच्चा लड़की होगा तो उसके लिए एक्स एक्स क्रोमोजोम होना चाहिए उसमें। नेक्स्ट है हमारा emotional word is originated from, तो इमोशनल वर्ड जो है सो ओरिजिनेटेड किया गया है लैटिन से, लैटिन वर्ड से इसका ओरिजिन हुआ है। उसके बाद है कि कौन सा ऐसा चीज़ है जो जीवन पर्यंत चलता रहता है, तो सबको पता है डेवलपमेंट जीवन पर्यंत चलता रहता है, ग्रोथ जीवन पर्यंत नहीं चलता है, इस बात को याद रखिएगा तो डेवलपमेंट हो जाएगा। अब यहाँ पर हम आपको शॉर्ट नोट्स दिखाना चाहेंगे। यहाँ पर देखिए, इसको हमेशा पढ़ लिया कीजिएगा कि कितना क्वेश्चन बनाना है। बहुत बार ऐसा होता है कि इसको चेंज कर दिया जाता है और बच्चे एक कम या ज़्यादा बना करके आ जाते हैं, तो उसको हमेशा पढ़ लिया कीजिएगा। ये आप क्वेश्चन देख लीजिए, आगे का सवाल यहाँ पर है और इससे आगे का सवाल यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आप लॉन्ग क्वेश्चन देख पाएंगे। इसको हमेशा पढ़िएगा कि कितना सवाल बनाना है हमको, क्योंकि ये पैटर्न चेंज होते रहता है, कभी चार, कभी पाँच, कभी तीन भी लिखते रहता है, तो इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और यहीं पर आपका क्वेश्चन पेपर ख़त्म हो जाता है। कोई भी डाउट है, कुछ भी क्लियरिफिकेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और सारे पेपर का वीडियो बना हुआ है, आप प्ले लिस्ट को ज़रूर चेक करें। Thank you, signing off.